नमस्कार साथियों, हमारे YouTube channel super exclamation tutorial पर आपका स्वागत है। आज हम आपको 14 नवंबर को कंडक्ट होने जा रहे UPSC National Defence Academy, Naval Academy and Combined Defence Service 2021 second exam के लिए general ability test जीएटी का 10 क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे, जो कि इस एग्जाम की दृष्टिकोण से यूजफुल और इम्पोर्टेंट है। तो आइए साथियों, बिना देर के हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथियों तो पहला क्वेश्चन देखिए, मोहनदास करमचंद गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू किया गया था? ऑप्शन ए 1946 में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ उनचालीस में, ऑप्शन सी 1942 में, ऑप्शन डी 1940 में। तो साथियों, मोहनदास करमचंद गांधी द्वारा भारत रत्न भारत छोड़ो आंदोलन आपका 1942 ईस्वी में प्रारंभ किया गया था, शुरू किया गया था। इसलिए क्वेश्चन नंबर वन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा। साथियों, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत महात्मा गांधी के द्वारा 1942 ईस्वी में किया गया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। साथियों तो अब next question, question number two देखिए, भारत में गरीबी और गैर ब्रिटिश शासन पुस्तक किसने लिखी है? Option A Arati Shah, option B Dadabhai Naoroji, option C D R Gadli Gadgil, option D P C Mahalanobis. तो साथियों, भारत में गरीबी और गैर ब्रिटिश शासन नामक पुस्तक आपका दादा भाई नौरोजी के द्वारा लिखा गया था, इसलिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी होगा। साथियों ध्यान से देख लीजिए, भारत में गरीबी और गैर ब्रिटिश शासन नामक पुस्तक आपका दादा भाई नौरोजी ने लिखी थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। साथियों तो अब next question, question number three देखिए, कृष्णा नदी और गोदावरी द्वारा निर्मित डेल्टा भारत में कौन सा सबसे बड़ा डेल्टा है? एकदम ध्यान से देखिए साथियों क्वेश्चन, कृष्णा नदी और गोदावरी द्वारा निर्मित डेल्टा भारत में कौन सा सबसे बड़ा डेल्टा है? ऑप्शन ए दूसरा, ऑप्शन बी तीसरा, ऑप्शन सी चौथा, ऑप्शन डी पांचवा। तो साथियों सबसे पहले जानिए भारत का सबसे बड़ा डेल्टा कौन है? तो भारत का सबसे बड़ा डेल्टा आपका सुंदरबन डेल्टा है, जो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा निर्मित होता है। अब उसी प्रकार से देखिए, कृष्णा और गोदावरी नदी द्वारा निर्मित डेल्टा भारत में दूसरा सबसे बड़ा डेल्टा है, इसलिए क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा। साथियों ध्यान से देख लीजिए, कृष्णा नदी और गोदावरी नदी द्वारा निर्मित भारत में सबसे भारत में दूसरा सबसे बड़ा डेल्टा है। और सबसे बड़ा डेल्टा कौन है? सबसे बड़ा डेल्टा आपका गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा निर्मित सुंदरबन डेल्टा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। साथियों तो अब next question, question number four देखिए, ज्ञानपीठ पुरस्कार के पहले प्राप्तिकर्ता कौन थे? Option A G Shankar Kurup, option B Mahadevi Verma, option C Amitav Ghosh, option D Krishna Sobti. तो साथियों ज्ञानपीठ पुरस्कार के पहले प्राप्तकर्ता आपका जी शंकर कुरूप थे, इसलिए क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा। साथियों आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। साथियों ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले, अगर आपसे पूछे ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले अंग्रेजी भाषा के पहले साहित्यकार, तो आपका अंग्रेजी भाषा के पहले साहित्यकार आपका अमिताभ घोष है। साथियों ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट देख लीजिए, अगर पूछे कि ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले अंग्रेजी भाषा के पहले साहित्यकार, तो आपका हो जाएगा अमिताभ घोष। साथियों, ज्ञानपीठ पुरस्कार है जो साहित्य के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट ध्यान में रखिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। तो अब next question, question number five देखिए, भारत में किस राज्य की तटरेखा सबसे बड़ी है? Option A Andhra Pradesh, option B Gujarat, option C Tamil Nadu, option D Maharashtra. तो साथियों, भारत में गुजरात राज्य की तटरेखा सबसे बड़ी है, इसलिए क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी होगा। साथियों, भारत में अगर आपसे पूछे भारत में किस राज्य की तटरेखा सबसे छोटी है, तो भारत में अगर आपसे पूछे सबसे छोटी तटरेखा, तो सबसे छोटी तटरेखा आपका गोवा राज्य की है। हाँ, हम हमको से इस क्वेश्चन में पूछा है क्या भारत में किस राज्य की तटरेखा सबसे बड़ी है, तो सबसे बड़ी तटरेखा आपका गुजरात की है साथियों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। तो अब next question, question number six देखिए, भारत में हाथी परियोजना प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत कब की गई थी? ऑप्शन ए उन्नीस सौ बहत्तर में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ बानवे में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ तिहत्तर में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ पचासी में। तो साथियों, भारत में प्रोजेक्ट एलिफेंट यानी कि हाथी परियोजना की शुरुआत आपका उन्नीस सौ बानवे में हुई थी, इसलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी होगा। साथियों, एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, भारत में बाघ परियोजना की शुरुआत कब हुई थी? प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत आपका उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में हुई थी। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत आपका यानी कि पीटी प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत आपका उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में हुई थी। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट ध्यान में रखिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। तो अब next question, question number seven देखिए, पुरातात्विक स्थल सुरकोतदा किस राज्य में स्थित है? ध्यान से देखिए, आर्कोलॉजिकल साइट सुरकोतदा किस राज्य में स्थित है? Option A Rajasthan, option B Karnataka, option C Haryana, option D Gujarat. तो साथियों, आर्कोलॉजिकल साइट यानी कि पुरातात्विक स्थल सुरकोतदा आपका गुजरात में स्थित है, इसलिए क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। साथियों तो अब next question, question number eight देखिए, निम्नलिखित में कौन सी पुस्तक भगत सिंह द्वारा नहीं लिखी गई है? ऑप्शन ए मैं नास्तिक क्यों हूँ, ऑप्शन बी जेल डायरी और अन्य लेख, ऑप्शन सी युवा राजनीतिक कार्यकर्ताओं के लिए, ऑप्शन डी जेल डायरी। तो साथियों, इनमें से जेल डायरी नामक पुस्तक है जो भगत सिंह के द्वारा नहीं लिखा गया है, बल्कि जयप्रकाश नारायण के द्वारा लिखा गया है, इसलिए क्वेश्चन नंबर एट का आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। साथियों, जेल डायरी नामक पुस्तक आपका जयप्रकाश नारायण के द्वारा लिखा गया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। साथियों तो अब next question, question number nine देखिए, हैंड इन हैंड 2019 भारत चीन की संयुक्त सैन्य अभ्यास किस राज्य में आयोजित किया गया था? साथियों ध्यान से देखिए क्वेश्चन, हैंड इन हैंड है जो अंतिम बार 2019 में आयोजित किया गया था, जो कि भारत और चीन का संयुक्त सैन्य अभ्यास है, किस राज्य में 2019 में आयोजित किया गया था? Option A Maharashtra, option B Manipur, option C Meghalaya, option D Kerala. तो साथियों हैंड, हैंड इन हैंड 2019 जो कि भारत चीन का संयुक्त सैन्य अभ्यास है, 2019 में आपका मेघालय में आयोजित किया गया था, इसलिए क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा साथियों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। तो अब next question question number ten है जो कि लास्ट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस देश में सेंट फर्मिन का उत्सव मनाया जाता है? Option A Paraguay, option B Spain, option C Turkey, option D Uganda. तो साथियों सेंट फर्मिन का उत्सव आपका स्पेन में मनाया जाता है, इसलिए क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी होगा साथियों, स्पेन। सेंट फर्मिन का उत्सव आपका स्पेन में मनाया जाता है। साथियों अगर हमारा ये इनिशिएटिव आपके एग्जाम के लिए बेस्ट लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो जय हिंद साथियों, अब हम नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मिलते हैं साथियों।